22 जनवरी को रामलला मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। इसको लेकर अयोध्या में टेंट सिटी भी तैयार हो चुकी है। कैसी है ये टेंट सिटी, जायजा लिया हमारी सहयोगी अपर्णा ने।
रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के लिए देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी लाखों श्रद्धालु अयोध्या आने का इंतजार कर रहे हैं। और उन श्रद्धालुओं के लिए किस तरह तैयार हो रही है अयोध्या और अयोध्या को वर्ल्ड क्लास सिटी के तौर पर किस तरह विकसित किया जा रहा है, उसकी अगर आपको बानगी देखनी है तो आइए हमारे साथ आपको टेंट सिटी ले चलते हैं। जी हाँ, इस समय मैं हूँ टेंट सिटी अयोध्या में और अयोध्या में अलग-अलग जगहों पर ये टेंट सिटी डेवलप की जा रही है। ये जो टेंट सिटी के बाहर हूँ मैं आज और जहाँ आपको अंदर ले जाने वाली हूँ वो ब्रह्मकुंड में है। आइए आपको दिखाते हैं कि किस तरह ये एक वर्ल्ड क्लास सिटी के तौर पर ये टेंट क्लास सिटी यहाँ पर टेंट सिटी माफ कीजिएगा बनाई जा रही है। और खास बात ये है कि ये बिल्कुल ram mandir की जो बैक साइड पर ये टेंट सिटी बनाई गई है, यानी कि मेरे लेफ्ट हैंड पर ये टेंट सिटी है और मेरे राइट हैंड की अगर मैं बात करूं पीछे की तरफ, वहां पर वो मंदिर की बैक साइड है। तो आइए अब आपको दिखाते हैं। यहाँ पर जब आप एंटर करेंगे तो यहाँ पर राम जी की खड़ाऊ के तौर पर प्रतीकात्मक तौर पर ये यहाँ पर आपको डिजाइन देखने को मिलेगा। आगे जब आप बढ़ेंगे तो ये बहुत ही खुला सा आपको ये पूरा एरिया यहाँ पर मिलेगा। यहाँ लेफ्ट हैंड पे मेरे डाइनिंग हॉल है। यहाँ पर यहाँ पर जो टेंट सिटी में ठहरेंगे वो यहाँ पर खाना खाने के लिए, चाहे सुबह का नाश्ता हो, दोपहर का खाना हो, वो यहाँ पर आ सकते हैं। ये डाइनिंग हॉल है। डाइनिंग हॉल में चलते हैं, आपको दिखाते हैं डाइनिंग हॉल में किस तरह से यहाँ पर अरेंजमेंट्स हैं वो आपको दिखाते हैं। बिल्कुल ऐसा आपको लगेगा जैसे किसी आप रिजॉर्ट में, किसी होटल में जिस तरह से आप खाना खाने के लिए आते हैं किसी डाइनिंग एरिया में, ये बिल्कुल वैसा ही आपको फील देगा। राउंड टेबल्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगी और ये पूरा एक बड़ा सा एरिया है। यहाँ पर लोग जो टेंट सिटी में ठहरेंगे उनके भोजन पानी की व्यवस्था यहीं पर होगी। आइए अब बढ़ते हैं आगे। देखिए, जब आप डाइनिंग हॉल से निकलेंगे तो बाहर आपको सामने यहाँ पर टेंट्स दिखाई देंगे। तीस टेंट्स यहाँ पर लगाए गए हैं। हर एक टेंट में परिवार के दो लोग या तीन लोग ठहर सकते हैं, इस तरह का अरेंजमेंट किया गया है। टेंट कैसा है अंदर से वो हम आपको बताएंगे, लेकिन आप सोचिए जो श्रद्धालु आएंगे वो जब यहाँ पर ठहरेंगे तो कुदरत के पास और धर्म के करीब खुद को महसूस करेंगे। आइए अब मैं आपको टेंट की तरफ ले जाती हूँ। ये यहाँ पर देखिए, ये टेंट बने हुए हैं। ये बाकायदा एक पूरा कमरा है, बाहर दो चेयर लगी हुई हैं, यहाँ पर आराम से आप बैठ सकते हैं जो टेंट पे यहाँ पर आके ठहरेंगे। और टेंट के अंदर किस तरह की व्यवस्था की गई है वो भी हम आपको दिखाते हैं, लेकिन बाहर से ये टेंट बेहद खूबसूरत इस समय दिखाई दे रहे हैं।
सभी इंतजार कर रहे हैं और जाहिर तौर पर जो इस टेंट सिटी में, इन टेंट्स में ठहरेगा, उसके लिए जो अनुभव होगा वो बहुत ही अच्छा रहने वाला है। देखिए यहाँ अब हम आपको अंदर ले जाते हैं। ये आप कैमरा पर्सन नरेश से मैं कहूंगी कि वो अंदर आए। जी आप आ जाइए अंदर पहले। देखिए ये बहुत ही खूबसूरत सा यहाँ पर ये पूरा रूम है। आप एंटर करेंगे, आपके लगेज रखने के लिए यहाँ पर एक साइड टेबल दी गई है। यहाँ पर ये टेबल है यहाँ पर जहाँ पे आप अपना लगेज रख सकते हैं, अपने शूज रख सकते हैं। आगे बढ़ेंगे तो टीवी है वॉल पर, पानी की बॉटल्स हैं, कप्स रखे हुए हैं, आपके लिए टी बैग्स और शुगर रखी हुई है और ये एक स्टडी टेबल के तौर पर ये और चेयर यहाँ पर दी गई है। यहाँ पे एक मिनी फ्रिज भी है, आप देख सकते हैं मिनी फ्रिज है यहाँ पर। और आगे हम ये देखिए यहाँ इस रूम में राइट हैंड साइड पर यहाँ पर दो चेयर दी गई हैं, जो लोग ठहरेंगे उनके बैठने के लिए, वो यहाँ चाय पी सकते हैं। ये बेड यहाँ पर दो लोगों के लिए यहाँ पर इसकी व्यवस्था की गई है और साइड में ये एक मिरर दिया गया है और एक चेयर भी है यहाँ पर। ये एक अलमीरा भी है कबर्ड को रखने के लिए। आप इधर आ जाइए प्लीज जरा। हाँ थैंक यू. हाँ ये अलमीरा दी गई है जिसमें आप अपना सामान रख सकते हैं। लॉकर्स हैं यहाँ पर, लॉकर दिया गया है कि आप यहाँ पर अपना कोई भी कीमती सामान रख सकते हैं। तो ये अलमीरा दो लोगों के लिए इनफ स्पेस है और यहाँ पे अपना सामान, अपने कपड़े हैंग कर सकते हैं। ये मिरर है, हेयर ड्रायर दिया गया है, कमरे में एसी है। मौसम का ख्याल रखने के लिए गर्मी में अगर यहाँ पर श्रद्धालु ठहरेंगे तो उनके लिए एसी की सुविधा है और अगर सर्दियों में रुकेंगे तो यहाँ पर हीटर भी है। तो ये बहुत ही खूबसूरत सा टेंट, जैसे कि जैसलमेर वगैरह आप कहीं जाते हैं तो वहां अक्सर इस तरह के लग्जरी टेंट में ठहरने का एक्सपीरियंस रहता है लोगों का। और वैसा ही अयोध्या में प्रभु राम की नगरी में ये इस तरह का अनुभव श्रद्धालु कर पाएंगे जो यहाँ पर इस टेंट सिटी में आकर ठहरेंगे। और टेंट सिटी में देखिए, जब भी आप किसी तीर्थ क्षेत्र में जाते हैं तो अक्सर ये शिकायत रहती है कि टॉयलेट्स की सुविधा सही नहीं होती है, लेकिन जहां बाहर भी जो गवर्नमेंट ने टॉयलेट्स बनाए हैं, सुलभ शौचालय, वहां भी जगह-जगह पर साफ सफाई देखने को मिल रही है। तो यहाँ भी इस टेंट में भी एक यहाँ पर लग्जरी जो बाथरूम है वो दिया गया है। यहाँ पर सामने ही मिरर है एंटर करते ही, और ये बहुत बड़ा स्पेस है बाथरूम का। ये नहीं कि इसमें कोई कंजूसी की गई हो, बाथरूम को एक बड़ा स्पेस यहाँ पर दिया गया है। तो ये हर मायने में एक आपको लग्जरी का एहसास देगा ये पूरा जो टेंट है। और इसमें ठहर कर जो आपका अनुभव रहेगा, एक्सपीरियंस रहेगा, वो ना सिर्फ आपके लिए स्पिरिचुअलिटी के लिहाज से बहुत खास रहेगा, बल्कि इसमें आरामदायक तरीके से आप रह सकते हैं। जितना दिन आप यहाँ पर आए कि आप मंदिर जाते हैं, अयोध्या में परिक्रमा करते हैं, या फिर अयोध्या के जो अलग-अलग महत्वपूर्ण धार्मिक स्थान हैं वहां जाते हैं तो वहां जाने के बाद आप जब भी लौटेंगे तो आप यहाँ पर आराम से थोड़ी देर आराम कर पाएंगे, इत्मीनान से आराम कर पाएंगे और उसके बाद आप अपने आगे के जो दर्शन हैं वो कर पाएंगे। देखिए ये पूरा स्पेस यहाँ पर एक ही तरह के टेंट हैं, कोई कैटेगरीज नहीं है। ये बताया गया है हमें कि यहाँ पर तीस टेंट हैं और सभी की जो कैटेगरी है वो एक ही कैटेगरी है। तो।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी रहेगा ब्रेक के उस पार भी।